ऐसा लगता है जैसे यहूदियों का मूल वाक्य है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। पहली तस्वीर हिजबुल्लाह वाले नसरुल्लाह की, इधर वाले तस्वीर Hamas वाले इस्माइल हानिया की, और इसमें एक आदमी बचा था जिसको गाजा का लादेन, गाजा का कासाई कहते हैं, yahya sinwar. अब ये साहब भी इस दुनिया में नहीं है। Yahya sinwar को एलिमिनेट कर दिया है आईडीएफ फोर्सेस यानी इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने, और इसकी कहानी बेहद दिलचस्प है। इसमें कहीं कोई खुफिया नेटवर्क, कहीं कोई मोसाद, कहीं कोई खुफिया जानकारी नहीं है। दरअसल है क्या कि पिछले एक साल से करीब करीब जो Hamas के खिलाफ गाजा वाले हिस्से में इजरायली डिफेंस फोर्सेस ऑपरेशन चला रही हैं, इस पूरे हिस्से में तो अलग अलग हिस्सों में चला रही है, ऊपर से मारना शुरू किया, अब कहानी यहां तक आ गई है। इस वाले हिस्से को कहते हैं राफा। बहुत वीडियोस किए हैं इस विषय पर मैंने। इस वाले हिस्से में ऑपरेशन चल रहा है। अब जहां भी इजरायली डिफेंस फोर्सेस को लगता है कि यहां पर टेररिस्ट छिपे हो सकते हैं, वहां गोलाबारी होती है, फायरिंग होती है, ऑपरेशन चलाया जाता है। इसी ऑपरेशन के दौरान क्या हुआ, एक घर में जो है 3-4 लोग देखे गए। मतलब लगा आईडीएफ फोर्सेस के लोगों को कि 3 से 4 जो है टेररिस्ट हैं वहां पर। क्रॉस फायरिंग होती है और क्रॉस फायरिंग के बाद वहां ड्रोन भेजा जाता है। ड्रोन भेजने के बाद यह किया जाता है कि भाई ये सब तो हथियार बंद टेररिस्ट है, वो उधर से जबरदस्त गोलाबारी कर रहे थे और ये कोशिश कर रहे थे कि क्रॉस फायरिंग की आड़ में एक जगह से दूसरी जगह चला जाया जा सके। दूसरा ये हो रहा था कि एक जो है टेररिस्ट मास्क, मतलब आमतौर पर Hamas के सारे जो टेररिस्ट होते हैं, लड़ाके होते हैं, वो मास्क पहन कर रहते हैं। लेकिन हुआ क्या, एक जो मास्क मैन था उसको 2-3 लोग मतलब कवर फायर दे रहे थे और कोशिश कर रहे थे उसको वहां से निकालने की। आईडीएफ के लोगों को यह लगा कि ये ऐसा कौन सा आदमी है जिसके लिए क्रॉस फायर भी दिया जा रहा है, और कोशिश ये की जा रही है कि इस गोलाबारी वाले इलाके से इसको कहीं सुरक्षित जगह ले जाया जा सके। क्या हुआ, आईडीएफ फोर्सेस ने वहां पर फेंक दिए ग्रेनेड्स। ग्रेनेड्स फेंकने के बाद वहां फिर ड्रोन भेजे गए और क्रॉस फायरिंग में जो वहां कुछ टेररिस्ट थे जो उसको बचा रहे थे एक आदमी को, वो तो खत्म हो गए। जिस आदमी को बचाया जा रहा था वो एक हॉल के सोफे पर बैठ गया और बैठने के बाद वो बुरी तरह से छत विछत परेशान, और ड्रोन फुटेज उसको बाकायदा कैद कर रहा है। वो फुटेज देखिए।
दरअसल इजरायली फोर्सेस को ये ड्रोन फुटेज के जरिए तो देख रहे हैं, मास्क मैन है जिसको बचाने की कोशिश हो रही थी, वो बैठा हुआ सोफे पर, लेकिन बुरी तरह से घायल है। वो मास्क मैन क्या करता है, एक छड़ी उठाता है और उसको ड्रोन की तरफ फेंकता है। तब तक इजरायली फोर्सेस यानी IDF को यह अंदाजा ही नहीं है कि उसने गाजा के कसाई, गाजा के लादेन को पकड़ लिया है, ढेर कर दिया है। वो गाजा का कसाई जिसको सालों से Mossad, Israeli defence forces, Israel ढूंढ रहे थे, वो अचानक ऐसे ही राफा के किसी घर में मिल जाएगा, ये IDF को अंदाजा ही नहीं था। जब उसको मार गिराया गया और उसका मास्क हटाया गया, तो मास्क हटाने के बाद इजरायली डिफेंस फोर्सेस के होश उड़ गए। और उसके बाद उसकी जो भी पैमाइश थी, चूंकि yahya sinwar पहले भी गिरफ्तार हुआ है इजरायली डिफेंस फोर्सेस द्वारा, तो इसका जो भी पैमाना था, रंग रोगन हो चाहे दांत की पैमाइश हो, इसकी शिनाख्त हुई इसके दांत की वजह से। इसकी दांत की वजह से इसकी शिनाख्त हुई। इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने सेंटर पे भेजा, मेडिकल सेंटर को, वहां पर डीएनए मैच हुआ। उसके बाद इसराइल ने यह कंफर्म किया कि गाजा का कसाई, गाजा का लादेन yahya sinwar नहीं रहा। यह खबर कंफर्म होने के बाद आपको Netanyahu नजर आ रहे हैं, उनके मिलिट्री चीफ नजर आ रहे हैं और डिफेंस चीफ नजर आ रहे हैं। ये सब लोग वहां मिलकर के उसके हिसाब से विनिंग ड्रिंक पी रहे हैं। इसके बाद ये देखिए, ये जो yahya sinwar है, ये जो दांत है ना इसके, इसने इजराइल की बड़ी मदद की। आखिरी समय में जब yahya sinwar ढेर हो गया और जब इसका मास्क हटाया गया, इस दांत की वजह से इसकी पहचान हो सकी। और ये आखिरी तस्वीर है yahya sinwar की। आपको इंटरनेट पर बहुत सारी तस्वीर मिल जाएगी, वो दिखाने लायक तस्वीर नहीं है, बताने लायक तस्वीर नहीं है, बहुत ही मतलब विभत्स है वो, जो चूंकि फोर्सेस का बहुत ही जबरदस्त हमला था, उसमें yahya sinwar ढेर हो गया। और ये आखिरी तस्वीर है, मास्क लगाए हुए सोफे पर बैठा, ड्रोन की तरफ देखता हुआ एक छड़ी उछालता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चली थी। 7 अक्टूबर 2023 को जो कुछ इजराइल में हुआ, 1200 से ज्यादा यहूदियों की मौत हुई। उसके बाद से इजराइल ने यह तय किया कि वो जो कोई भी, जो लोग भी इस पूरे मसले में शामिल हैं, इस पूरे मामले में शामिल हैं, इजराइल उन सब को खत्म कर देगा। और आप प्रॉपर लिस्ट निकाल लोगे, Hamas की पूरी मिलिट्री लीडरशिप खत्म हो चुकी है। टॉप लीडरशिप में बात करिएगा, इस्माइल हानिया नहीं रहा। ईरान के तेहरान में ऑपरेशन चलाया गया, वो भी चीफ गेस्ट हाउस में।
जहां ईरानी राष्ट्रपति के बेहद खास मेहमान ठहरते हैं, वहां बॉम्ब ब्लास्ट करके इस्माइल हानिया को खत्म किया गया। उसके बाद सिनवार पर आएंगे, नसरुल्लाह की कहानी आपको याद होगी। 60 फुट नीचे जो बंकर में था छिपा हुआ, वहां एक बंकर विस्फोटक भेजा जाता है, उसमें नसरुल्लाह की मौत हो जाती है। ये हिजबुल्लाह लेबनान वाले क्षेत्र में, मतलब इजराइल को कई तरफ से घेरने की कोशिश हुई, लेकिन इजराइल, वही मैं आपसे कह रहा था, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, एक एक करके, एक एक करके अपने दुश्मनों को खत्म कर रहा है। कोई भी देश दुनिया में जिसको अपने डिफेंस कैसे करना, अपनी रक्षा कैसे करनी, अपने लोगों को सुरक्षा भाव कैसे देना है, अपने लिए आने वाले समय में, भविष्य में 25 साल 50 साल के लिए रक्षा कह लीजिए या सुरक्षा कैसे अपने बॉर्डर सुनिश्चित करने हैं, वहां पर सुरक्षा, वो इजराइल से सीखा जाना चाहिए। इजराइल चौतरफा हमला में घिरा हुआ है, एक तरह से उसकी फोर्सेस चौतरफा लड़ाई लड़ रही हैं, लेकिन जिस कन्विक्शन के साथ लड़ रही हैं ये बहुत बड़ी बात है। हमारे यहां एक हाफिज सईद है, दाऊद इब्राहिम है, हम आज तक नहीं सोच पाए इस बारे में, लेकिन टॉप लीडरशिप एक एक करके, एक एक करके इजराइल ऐसे मारता है कि दुश्मनों की रूह कांप जाए। और ये मैसेज इजराइल अपने हर दुश्मन को देता है कि वो सीधा कहता है कि भाई आप दुनिया के जिस भी कोने में हैं, हमारे दुश्मन हैं तो आप बचेंगे नहीं। फिलहाल गाजा के कसाई का हिसाब हो गया है।